हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू सलीम की गली और आज दोस्तों ये वीडियो भी एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और उनका कमेंट ये था कि जो डोर के अंदर ओर वीम लगे होते हैं यानि के रियर वीव मिरर होते हैं उनको कैसे चेंज करें तो ये वीडियो इसी रगलियो दया अगा और आर्व धकर को खूलने का तरीका बिलकुल सिम्पल एक रुए मैं तो में इसको आपको बता देता हूं सबसे पहले हमें ये जो बलैक पर उते हैं ये जो लॉज करना है लिए अगा-d03 माट से पकड़ के तो यह इजली बाहर निकल जाता है और इस कवर को निकाल के साइट पर रख देना है और दोस्तों इसमें जो हमारे यह तीन screw दिये होते हैं एक ये वाला और एक ये वाला और एक इधर साइट पर ठीक है दोस्तो इन तीनों screw को हमें खोलना है तो जल्दी से पहले हम इन तीनों screw को खोल लेते हैं उसके बाद हम जो है अपना आगे का process देखेंगे क्या है ठीक है और दोस्तों मैं आप लोगों से एक बात और कहना चाहता हूं कभी-कभी मेरा मन करता है कि मैं ये सेंट्रों पर वीडियो बनाना बंद कर दू क्योंकि सायद मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी नहीं लगती आप लोग लाइक ही नहीं करते वीडियो को अगर दोस्तो मेरी वीडियो आपको अच्छी नहीं लगती तो कम से कम डिसलाइक करके ही चले जाये करो और दोस्तो आप मेरे चैनल के अंदर जाकर मेरी पुरानी 30 वीडियो देखना चैनल के अंदर 30 वीडियो पड़ी हुई है आज तक मैंने किसी वीडियो में भी लाइक करने के लिए नहीं बोला है ठीक है दोस्तों आज बोल रहा हूँ और अगर आपने इस वीडियो पर 50 लाइक कर दिये तो मैं समझूँगा मेरी वीडियो आपके लिए काफी यूसफुल होती है और जिस दिन इस वीडियो पर 50 लाइक हो जाएंगे उस दिन मैं नई वीडियो उसी दिन अपलोड कर दूँगा ठीक है दोस्तों तो जल्दी से अपने वापिस काम पर आजाते हैं तो दोस्तों इसके जैसे दोनों इस कुल चुके है तो आप थीरे वाला इसकुल खुल ना है और थीजली बहार निकल जाएगा कुछ इस तरीके से थीक है दोस्त TP तो ये तो हमारा प्रोसेस था इसको ORVM को बाहर निकालने का और मैं आपको दोस्तों बता दूँ मेरा ORVM तो बिल्कुल ठीक कंडिशन में है तो मुझे इसको चेंज करने की कोई जरूरत है नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ अगर आपका किसी वज़े से ORVM खराब हो जाता है या तो उसको चेंज करने के लिए ये वाला प्रोसेस था ठीक है दोस्तों और मैं ये भी बता देता हूँ कि ये आपको ऑनलाइन इसको आप खरीश सकते हो लेकिन ओनलाइन इसका 550 रुपे है ठीक है दोस्तों तो आप इसको खरीद के और कुछ इस तरीके से खोल के और लगा सकते हो तो अब मैं आपको जल्दी से इसको बंद करने का तरीका भी बता देता हूँ बंद करने के लिए श्रीफ इसको ज़्यादा कुछ नहीं करना है जैसे आपने इसको निकाला था वैसे इसको वापिस अंदर डालना है और जो हमारे तीन स्क्रू होते हैं उसको वापिस से लगा देने हैं जल्दी जल्दी मैं आपको यह करके दिखा देता हूँ थोड़ा फास्ट फॉर्वर्ड कर देता हूँ वीडियो को मैं उस पर भी वीडियो जरूर बनाऊँगा क्योंकि आप लोग मुझे बताओगे तभी मुझे पता चलेगा के गाड़ी में कौन कौन सी प्रॉब्लम होती है ठीक है मेरी गाड़ी में तो एक दो प्रॉब्लम होती है तो मैंने उस पर वीडियो बना दिये तो आप कुछ चीजे मैं आपके लिए कर रहा हूँ जैसे मेरा ये ओर वीम बिल्कुल ठीक था कोई कमी नी थी फिर भी मैंने इसको आपको खोल कर दिखा है हाला के मेरी गाड़ी में वो प्रॉब्लम ना हो जो के आपकी गाड़ी में है अभी फिलाल या होगी तो आप मुझे कमेंट करोगे तो मैं अपने गाड़ी के जरिए उसको खोल के और आपको समझा सकता हूं बता सकता हूं क्योंके हर चोटी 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 प्रॉब्लम के लिए mechanic के पास electrician के पास जाता था तो वो छोटी-छोटी चीज के बहुत सारे charges बताते थे तो तब से मैंने ये चीजे खुद से करनी शुरू कर दी और आप लोगों को भी बताना शुरू कर दिया YouTube पे ठीक है जो है छोटा मोटा खर्च बचा सको ठीक है तो दोस्तो आपने देखा कि हमने ORVM कैसे खोला है और कैसे इसको दुबारा लगाया तो अगर आपको अपना ORVM नया लगाना है तो आप इसी तरीके से उसको लगा सकते हैं तो दोस्तो आप भी अपनी गाड़ी में rear view mirror ऐसे चेंज कर सकते हैं आज की वीडियो में फिलाल इतना ही अगले वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तो